नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हाथरस गैंगरेप मामले में एक नया मोड़ आता दिखाई दे रहा है। दरिंदों की बेरहमी की शिकार हुई पीड़िता को इंसाफ वही वकील दिलाएंगी जिन्होंने निर्भया को इंसाफ दिलाया था। बता दें कि हाथरस गैंगरेप कांड की शिकार पीड़िता को इंसाफ दिलाने के लिए निर्भया का केस लड़ने वाली वकील सीमा समृद्धि उनके परिवार से मुलाकात करने के लिए हाथरस रवाना हो गई है। इनमें सबसे बड़ी बात यह है कि निर्भया को इंसाफ दिलाने वाली वकील सीमा समृद्धि हाथरस की बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए बिना फीस केस लड़ेगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार दो से छह अक्टूबर के बीच झारखंड में मानसून सामान्य रहेगा। हालांकि कुछ जगहों पर हल्की फुल्की बारिश हो सकती है, वहीं कुछ जगहों पर भारी बारिश का भी अनुमान है। विभाग के अनुसार चार से पाँच अक्टूबर को भारी वर्षा हो सकती है। केंद्र ने कहा है कि इस दौरान झारखंड में सामान्य से अधिक बारिश होने का अनुमान है। झारखंड में पैंतीस हजार शारीरिक शिक्षक बहाल होंगे। झारखंड के स्कूलों में पैंतीस हजार शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति होगी। राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में एक एक शारीरिक शिक्षक बहाल होंगे। बता दें कि फिलहाल मात्र दो सौ शारीरिक शिक्षक ही नियुक्त हैं। शिक्षा के साथ साथ खेल और शारीरिक शिक्षा को जोड़ने के लिए गठित कमेटी ने इसकी अनुशंसा की है। कमेटी ने स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के सचिव राहुल शर्मा को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। बता दें कि कमेटी की रिपोर्ट में प्राइमरी, मिडिल और हाई स्कूल में शारीरिक शिक्षा को अनिवार्य विषय के रूप में और प्लस टू में वैकल्पिक विषय के रूप में रखने को कहा गया है। इसकी प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है और शैक्षणिक सत्र 2021-22 से इसकी शुरुआत की जा सकेगी। झारखंड में एक हज़ार तेरह नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से दो सौ छियासठ, बोकारो से एक सौ छः, चतरा से छः, देवघर छत्तीस, धनबाद पचास, दुमका उनतीस, पूर्वी सिंहभूम एक सौ पैंसठ, गढ़वा उन्नीस, गिरिडीह बाईस, गोड्डा बीस, गुमला चौदह, Hazaribag अंठावन, जामताड़ा चार, खूंटी उन्नीस, कोडरमा चौबीस, लातेहार सोलह, लोहरदगा चौदह, पाकुड़ तैंतीस, पलामू ग्यारह, रामगढ़ पंद्रह, साहिबगंज तीन, सरायकेला छियालीस, सिमडेगा तीन, पश्चिमी सिंहभूम से चौंतीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या चौरासी हज़ार छः सौ छियासठ है, जबकि बहत्तर हज़ार चार सौ इकसठ लोग स्वस्थ हुए और सात सौ इक्कीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या तिरसठ लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ साठ है, जबकि तिरपन लाख अड़तालीस हज़ार छः सौ तिरपन लोग स्वस्थ हुए और निन्यानवे हज़ार आठ सौ चार की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस इक्यासी हज़ार छः सौ तिरानवे मिले हैं। झारखंड में गुरुवार को नौ की मौत हुई है, जो बोकारो, देवघर, धनबाद, जमशेदपुर, गोड्डा व Hazaribag से एक एक, जबकि रांची से तीन की मौत हुई है। गुरुवार को ग्यारह सौ उन्नीस संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: बोकारो पाँच सौ सत्रह, खूंटी दो सौ, देवघर दो सौ उनतीस, धनबाद छः सौ बाईस, दुमका दो सौ बयालीस, पूर्वी सिंहभूम तेईस सौ बाईस, गढ़वा एक सौ अड़तालीस, गिरिडीह एक सौ अड़तीस, गोड्डा एक सौ अड़तालीस, गुमला एक सौ चौरासी, Hazaribag पाँच सौ इकसठ, जामताड़ा एक सौ छः, खूंटी तीन सौ इकतीस, कोडरमा तीन सौ अट्ठाईस, लातेहार दो सौ उनतीस, लोहरदगा तीन सौ अट्ठासी, पाकुड़ एक सौ तैंतीस, पलामू एक सौ तिहत्तर, रामगढ़ एक सौ अट्ठाईस, रांची तैंतीस सौ तैंतीस, साहिबगंज पचपन, सरायकेला तीन सौ इक्यानवे, सिमडेगा एक सौ अड़सठ, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ चौंतीस मरीज राज्य में एक्टिव हैं। झारखंड में 8 अक्टूबर से खुलेंगे धार्मिक स्थल, दुर्गा पूजा पंडाल लगाने की मिली छूट। झारखंड सरकार ने गुरुवार को unlock 5.0 के तहत दुर्गा पूजा के अलावा धार्मिक स्थलों को खोलने को लेकर गाइडलाइन जारी किए हैं। इसके तहत कंटेनमेंट जोन से बाहर पड़ने वाले धार्मिक स्थल 8 अक्टूबर से लोगों के दर्शन के लिए खोल दिए जाएंगे। बता दें कि कुछ पाबंदियों के साथ दुर्गा पूजा पंडाल लगाने की छूट मिली है। दुर्गा पूजा को छोड़ अन्य धार्मिक स्थलों के लिए गाइडलाइन अलग से जारी किए जाएंगे। वहीं स्कूल, कॉलेज और अन्य शिक्षण संस्थानों से लेकर सिनेमा हॉल और मल्टीप्लेक्स पहले की तरह बंद रहेंगे। दुमका से चुनाव लड़ेंगे Hemant Soren के छोटे भाई बसंत सोरेन। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने दुमका उपचुनाव के लिए अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। पार्टी के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि Hemant Soren के इस्तीफा देने की वजह से खाली हुई दुमका विधानसभा सीट से उनके छोटे भाई और दिसोम गुरु शिबू सोरेन के सबसे छोटे बेटे बसंत सोरेन पार्टी के उम्मीदवार होंगे। सरकारी योजनाओं को धरातल पर उतारे अधिकारी, कृषि मंत्री। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख सरकारी योजनाओं का लाभ लाभुकों को हर हाल में मिले, इसके लिए पदाधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिए हैं। बता दें कि गुरुवार को लातेहार परिसदन भवन के सभागार में पदाधिकारियों के साथ आयोजित बैठक में सरकार की योजनाओं को धरातल पर उतारने की बात कही है। साथ ही साथ कृषि मंत्री ने जिले के चौरानवे हजार किसानों को पीएम किसान योजना के तहत निबंधित किया गया है की बात कही है। साथ ही साथ केसीसी का लाभ दिए जाने का भी निर्देश दिया है। हाथरस पीड़िता को न्याय देने की मांग को लेकर निकाला कैंडल मार्च। हाथरस में युवती की गैंग रेप के बाद हुई हत्या के विरोध में सरायकेला के गम्हरिया प्रखंड अंतर्गत सतबहिनी बस्ती में पार्षद पिंकी चौधरी के नेतृत्व में कैंडल मार्च निकाली गई। बता दें कि इस दौरान महिलाओं ने हाथ में तख्ती लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के खिलाफ नारेबाजी करते हुए घटना में शामिल आरोपियों को फांसी देने तथा पीड़िता के परिवार को न्याय देने की मांग की। मैनहर्ट घोटाले में एसीबी जांच का आदेश, सीएम। रांची शहर के सीवरेज ड्रेनेज निर्माण का डीपीआर तैयार करने के लिए मैनहर्ट परामर्शी की नियुक्ति में घोटाले की जांच अब भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो करेगा। इस घोटाले का आरोप पूर्व नगर विकास मंत्री रघुवर दास व अन्य पर है। बता दें कि मुख्यमंत्री Hemant Soren ने एसीबी को यह आदेश दिया है कि मैनहर्ट परामर्शी की नियुक्ति में की गई अनियमितता, भ्रष्टाचार व षड्यंत्र के इस मामले में झारखंड विधानसभा के सदस्य सह सामान्य प्रयोजन समिति के सभापति सरजू राय की शिकायत व उच्च न्यायालय के आदेश के आलोक में प्रासंगिक धाराओं में मामला दर्ज कर जांच करे।
कृषि मंत्री ने कहा, नहीं जाने देंगे हाई स्कूल शिक्षकों की नौकरी। तेरह जिलों के नियोजन नीति 2016 से प्रभावित शिक्षकों को झारखंड उच्च न्यायालय के द्वारा निरस्त करने व शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया को रद्द करने के दिए गए फैसले से प्रभावित लातेहार जिले के 230 हाई स्कूल शिक्षकों ने परिसदन भवन पहुंचकर गुरुवार को कृषि मंत्री बादल पत्रलेख से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा। शिक्षकों ने कहा कि 19 माह से जिला के विभिन्न विद्यालयों में कार्यरत हैं, मगर उच्च न्यायालय के आदेश के उपरांत हमारी नियुक्ति संकट में आ गई है। धर्मांतरण के बाद घर वापसी की तैयारी, प्रलोभन देने वालों पर कार्रवाई की मांग। राजधानी रांची से सटे ओरमांझी प्रखंड के गागरी गांव में धर्मांतरण को लेकर बैठक शुरू हो गई है। बैठक में भाजपा महिला मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष व पूर्व बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष आरती कुजूर, समाज के संदीप उरांव आदि उपस्थित हैं। इसमें धर्मांतरण को लेकर मौजूद लोग चिंता जाहिर कर रहे हैं। सभी इसका विरोध करते हुए प्रलोभन देकर धर्मांतरण कराने वालों के खिलाफ प्रशासन से कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। टोल प्लाजा शुरू करने पर बवाल, ग्रामीणों ने किया विरोध। रांची के मांडर डाल्टनगंज एनएच पचहत्तर फोर लेन में बने अस्थायी टोल प्लाजा को गुरुवार को अचानक शुरू कर दिया गया। यहां वाहनों से वसूली शुरू हो गई। इसकी जानकारी मिलते ही ग्रामीणों में नाराजगी फैल गई है। आसपास के लोग टोल प्लाजा पर जुट गए। वहीं सुबह नौ बजे के आसपास टोल प्लाजा पर बवाल शुरू हो गया। बता दें कि सूचना मिलने पर विधायक बंधु तिर्की पहुंचे और मांडर के ग्रामीणों के विरोध के बाद टोल प्लाजा को बंद कराया गया। बेटियों को जन्म देने वाली माताओं को पलामू उपायुक्त ने किया सम्मानित। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत गुरुवार को Medini Rai medical college and hospital में नवजात बच्चों को जॉनसन बेबी किट का वितरण किया। उपायुक्त ने जिला समाज कल्याण विभाग की ओर से संचालित बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत पिछले एक सप्ताह में जन्मे बालिकाओं के लिए उनकी माताओं को जॉनसन बेबी किट देकर सम्मानित किया। झारखंड में 15 अक्टूबर तक चलेगा रक्तदान पखवाड़ा, रक्तदान करने की अपील। झारखंड राज्य एड्स नियंत्रण समिति के प्रोजेक्ट डायरेक्टर राजीव रंजन ने कहा है कि पूरे राज्य में एक अक्टूबर से रक्तदान पखवाड़ा कार्यक्रम शुरुआत हो चुकी है। रंजन ने गुरुवार को बताया कि राज्य के विभिन्न रक्त संग्रह केंद्रों में स्वैच्छिक रक्तदान शिविरों का आयोजन किया जा रहा है। यह कार्यक्रम 15 अक्टूबर तक चलेगा। झारखंड को लूटने नहीं देंगे रघुवर दास। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाए जाने पर रघुवर दास ने पार्टी के प्रदेश कार्यालय में हुए सम्मान समारोह में कहा कि लोक लुभावन वादे, झूठे वादे व बदलने की भावनाओं से पूर्ववर्ती सरकार की योजनाओं को बंद करने वाली सत्तारूढ़ दल से जनता त्रस्त है। दास ने कहा कि नौ महीने में दहेज हत्या, डायन हत्या, मुख्यमंत्री क्षेत्र समेत राज्य में हजार से ज्यादा दुष्कर्म, बढ़ते आपराधिक घटनाएं, बढ़ता नक्सलवाद, गिरता लॉ एंड ऑर्डर और भ्रष्टाचार ने चिंता बढ़ा दी है। रघुवर दास ने कहा कि इनकी मनमानी नहीं चलने देंगे, झारखंड को लूटने नहीं देंगे, कोरोना काल के बाद पार्टी जवाब देगी।
Hazaribagh गारमेंट फैक्ट्री बंद होने से 200 महिलाएँ बेरोजगार। Hazaribag के बड़का गाँव में ग्रामीणों के आंदोलन के कारण राजाबागी में संचालित गारमेंट फैक्ट्री पिछले दो माह से बंद है। इस फैक्ट्री के बंद होने से वहाँ कार्यरत करीब 200 महिलाएँ बेरोजगार हो गई है। बेरोजगार हो चुकी महिलाएँ आज Hazaribag जिला मुख्यालय पहुँची और उपायुक्त आदित्य कुमार आनंद से मिलकर फैक्ट्री को पुनः चालू कराने की मांग की है। धनबाद डीसी ने की निजी अस्पताल प्रबंधन के साथ बैठक। कोरोना के गंभीर लक्षण वाले मरीजों को आईसीयू की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए धनबाद डीसी उमाशंकर सिंह ने गुरुवार को समाहरणालय के सभागार में निजी अस्पताल प्रबंधन के साथ बैठक की। दो अक्टूबर को झारखंड में शराब और मांस मछली की दुकानें रहेंगी बंद। गांधी जयंती पर दो अक्टूबर को शहर के सभी वंशसाल मांस मछली और शराब की दुकानें बंद रहेंगी। जिला प्रशासन की ओर से इस संबंध में गुरुवार को आदेश जारी कर दिया गया है। बता दें कि जो भी व्यक्ति इस नियम का उल्लंघन करता पाया जाएगा, उस पर कानून कार्रवाई की जाएगी। पलामू सांसद बीडी राम ने किया मेदिनीनगर अस्पताल का निरीक्षण। पलामू सांसद बीडी राम गुरुवार को मेदिनीनगर मुख्य अस्पताल पहुंचकर वस्तु स्थिति का जायजा लिया। सांसद ने अस्पताल का निरीक्षण कर सिविल सर्जन से कहा कि बिना काम का वेतन लेने का किसी को अधिकार नहीं है। आउटसोर्सिंग से आए स्वास्थ्य कर्मियों के विषय में कहा कि जो अक्षम लोग हैं, उन्हें बाहर कर सक्षम लोगों को लाया जाए। पीएलएफआई के तीन उग्रवादी गिरफ्तार। रांची कांके थाना पुलिस ने जमीन कारोबारी की हत्या करने वाले पीएलएफआई के तीन उग्रवादी को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार उग्रवादी पीएलएफआई कमांडर पुनई उरांव के दस्ते के सदस्य हैं। ई लोक अदालत 17 अक्टूबर को झारखंड राज्य विधिक सेवा प्राधिकार के कार्यपालक अध्यक्ष न्यायाधीश एच सी मिश्रा के पहल पर राज्य में पहली बार ई लोक अदालत का आयोजन 17 अक्टूबर को होगी। इस संबंध में रांची जिला विधिक सेवा प्राधिकार के द्वारा तैयारी प्रारंभ कर दी गई है। बता दें कि पक्षकारों को नोटिस के लिए कई टीम बनाए गए हैं। साथ ही सभी बैंक एवं अन्य संस्थाओं के साथ बैठक कर अधिकतम मामलों से निष्पादन के लिए कार्ययोजना तैयारी की गई है। जल जीवन मिशन रथ तीन से आठ अक्टूबर तक। भारत सरकार की महत्वाकांक्षी योजना जल जीवन मिशन के तहत वर्ष 2024 तक राज्य के सभी ग्रामीण परिवारों को कार्यरत नल से जल मुहैया कराने का लक्ष्य है। बता दें कि ग्राम पंचायत विकास योजना में जल के कार्यक्रमों में भागीदारी एवं सहभागिता सुनिश्चित करने के लिए सभी ग्राम पंचायतों, ग्राम जल एवं स्वच्छता समितियों, जल सहिया एवं आमजनों को जल जीवन मिशन के विषय में समुचित जानकारी दी जाएगी। बता दें कि इसी उद्देश्य से तीन से आठ अक्टूबर तक जल जीवन मिशन रथ निकाला जाएगा, जो गांव-गांव जाकर जेजेएम के बारे में समुदाय को जागरूकता करेगा।
धनबाद एसएसपी के निर्देश पर पुलिस कर्मियों ने तंबाकू का सेवन नहीं करने की शपथ ली। धनबाद एसएसपी के निर्देश पर गुरुवार को महुदा थाना में आयोजित एक समारोह में महुदा थाना एवं महुदा पुलिस निरीक्षक कार्यालय के समस्त कर्मियों ने तंबाकू उत्पादों का सेवन नहीं करने की शपथ ली है। बता दें कि पुलिस कर्मियों ने यह भी शपथ ली कि अपने परिजनों एवं परिचितों को भी तंबाकू उत्पाद सेवन नहीं करने के लिए प्रेरित करेंगे। शक्तिपुंज एक्सप्रेस सात अक्टूबर से दौड़ने लगेगी। रेलवे बोर्ड ने जबलपुर हावड़ा जबलपुर शक्तिपुंज एक्सप्रेस को चलाने की तिथि घोषित कर दी है। सात अक्टूबर से ट्रेन पटरी पर फिर से दौड़ने लगेगी। बता दें कि सात अक्टूबर से जबलपुर से और दस अक्टूबर से यह ट्रेन हावड़ा स्टेशन से चलेगी। बता दें कि ट्रेन धनबाद होकर पूर्व के समयानुसार चलेंगी। बहुत जल्द रेलवे धनबाद होकर अहमदाबाद या भावनगर, देहरादून और जम्मू तवी के लिए भी ट्रेन चलाने की तैयारी में है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक पर अवश्य शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.